यह देखते हुए कि तेल व्यापार के पास आगे बढ़ने के सभी विकल्प उपलब्ध हैं, शुक्रवार को एक वरिष्ठ सरकारी अधिकारी ने कहा कि रूसी तेल पर मूल्य सीमा अगले सप्ताह से लागू होने वाली है, लेकिन भारत रूस सहित सभी स्रोतों से कच्चे तेल का आयात करना जारी रखेगा। अधिकारी ने यह भी कहा कि वैश्विक आपूर्तिकर्ताओं ने भारत को तेल की निर्बाध आपूर्ति का आश्वासन दिया है। अधिकारी ने कहा, हम रूस सहित जहाँ से भी खरीदने की ज़रूरत होगी, हम खरीदना जारी रखेंगे। भारत को वैश्विक तेल आपूर्तिकर्ताओं ने आश्वासन दिया है कि आपूर्ति में कोई व्यवधान नहीं होगा। आयातक रूसी तेल का आयात करने के लिए गैर यूरोपीय शिपिंग लाइनर्स, बीमा और वित्त प्रदाताओं की सेवाओं का लाभ उठाने पर भी विचार करेंगे। अधिकारी ने कहा कि भारत को रूस से अब तक बुक किए गए कार्गो 5 दिसंबर के बाद भी मिलते रहेंगे। प्रेस समय तक पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय को भेजे गए प्रश्न अनुत्तरित रहे। यूरोपीय संघ के देश शुक्रवार को जी सेवन के प्राइस कैप प्रस्ताव पर फैसला करने वाले हैं। एम्बार्गो ओ प्राइस कैप 5 दिसंबर को समाप्त हो रहा है। इसके अलावा अमेरिका के विदेशी संपत्ति नियंत्रण कार्यालय ने भी प्राइस कैप नीति के कार्यान्वयन के लिए अपना मार्गदर्शन दिया है। प्राइस कैप गठबंधन द्वारा आयोजित एक तकनीकी अभ्यास के बाद रूसी तेल के लिए मूल्य कैप निर्धारित किया जाएगा। शिपिंग, माल ढुलाई, सीमा शुल्क और बीमा लागत को मूल्य कैप में शामिल नहीं किया गया है और इसे अलग से और व्यावसायिक रूप से उचित दरों पर चालान किया जाना चाहिए। यूएस में ट्रेजरी विभाग के कार्यकारी आदेश में कहा गया है, ट्रेजरी के सचिव, राज्य सचिव के परामर्श से यह निर्धारित करते हैं कि धारा एक ए ई में निषेध निम्नलिखित श्रेणियों की सेवाओं पर लागू होंगे। वे रूसी संघ के मूल के कच्चे तेल के समुद्री परिवहन से संबंधित हैं। व्यापार वस्तुओं की दलाली, वित्तपोषण, शिपिंग, बीमा, पुनर्बीमा और सुरक्षा और क्षतिपूर्ति, फ्लैगिंग और सीमा शुल्क दलाली सहित। भारत के लिए मूल्य सीमा का महत्व बढ़ गया है क्योंकि परंपरागत रूप से बड़ी मात्रा में तेल की आपूर्ति नहीं करने के बावजूद रूस इस वर्ष कच्चे तेल के शीर्ष स्रोत के रूप में उभरा है। S and P global commodity insights के आंकड़ों के अनुसार अक्टूबर में रूसी कच्चे तेल के लिए भारत की भूख बड़ी अभूतपूर्व स्तर तक और प्रमुख मध्य पूर्वी आपूर्तिकर्ताओं द्वारा भेजे गए वॉल्यूम को पार कर गया। रूस यूक्रेन संघर्ष की शुरुआत से पहले भारत की आयात टोकरी में एक प्रतिशत से कम की बाजार हिस्सेदारी से भारत के आयात में रूस की हिस्सेदारी अक्टूबर में बढ़कर चार दशमलव दो चार मिलियन मिलियन टन या लगभग एक मिलियन हो गई, जो इक्कीस प्रतिशत थी। एक ही महीने में देश की आयात टोकरी में इराक की तुलना में हिस्सेदारी और सऊदी अरब की हिस्सेदारी लगभग पंद्रह प्रतिशत से अधिक है, हाल ही में एसएनपी ग्लोबल रिपोर्ट में कहा गया है। एसएनपी ग्लोबल कमोडिटी इनसाइट्स में दक्षिण एशिया के वरिष्ठ तेल विश्लेषक श्रेयांस बैद ने कहा कि चूंकि रूसी बंदरगाहों से भारत की यात्रा का समय टू टू फाइव सप्ताह से है, इसलिए अक्टूबर में आने वाले कच्चे तेल को महीनों पहले खरीदा जाना चाहिए था। हालाँकि उन्होंने कहा कि भारतीय रिफाइनरों द्वारा रूसी crude की भविष्य की खरीद इस बात पर निर्भर करेगी कि ईयू प्रतिबंध समुद्री व्यापार को कैसे आकार देता है और क्या रूसी crude उच्च माल ढुलाई दरों और बाजार संरचना को देखते हुए आर्थिक समझ में आता है।
इसके अलावा, यूरोपीय संघ की मंजूरी और मूल्य सीमा की बातचीत के बीच रूस के कच्चे तेल के निर्यात का मूल्य दबाव में आ गया है। एस एंड पी ग्लोबल की एक अन्य रिपोर्ट में कहा गया है, रूस के प्रमुख कच्चे उर्लों की एकमुश्त कीमत 5 दिसंबर की शुरुआत में 22 महीने के निचले स्तर पर आ गई है, क्योंकि कमजोर भौतिक बाजार बुनियादी सिद्धांतों और प्रतिबंधों के जोखिम के बारे में चिंता ने भी अधिक छूट दी है। अधिकारी ने यह भी कहा कि रूस से पेट्रोलियम उत्पादों के आयात पर बाद में प्रस्तावित सीमा का भारत पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा क्योंकि भारत अपने पेट्रोलियम उत्पादों का उत्पादन करता है और एक शुद्ध निर्यातक है। हाल ही में केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री ने कहा कि भारत प्रस्तावित मूल्य सीमा से चिंतित नहीं है क्योंकि जीवाश्म ईंधन के आयात के लिए कई स्रोत हैं। शुक्रवार को वैश्विक कच्चे तेल की कीमतें पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन और उसके सहयोगियों की रविवार को होने वाली बैठक और सोमवार को रूसी crude पर यूरोपीय संघ की प्रस्तावित मूल्य सीमा से पहले थी। कहानी लिखने के समय इंटरकॉन्टिनेंटल एक्सचेंज पर फरवरी ब्रेंट अनुबंध 86 डॉलर्स एंड 72 सेंट्स प्रति बैरल पर कारोबार कर रहा था, जो पिछले बंद से 0.18 परसेंट नीचे था। वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट का जनवरी अनुबंध 0.18 परसेंट गिरकर 86.72 डॉलर प्रति बैरल हो गया।